माफिया डौन मुक्तार अंसारी को जैसे ही तबियत खराब होने की खबर मुख्यमंत्री योगिया दिफ्टात और उसके कारियने को मिली उसके बाद टी जी पी अपर मुख्य सची हो गए समय तमाम बड़े अधिकारी सक्री हो गए और उसके बाद पलपल की जानकारी तमाम अधिकारी उसके बाद लेकिन उसके इलाज के बाद बाद जेल मुक्तार अंसारी को धेस दिया था लेकिन आखिर कार आखिर क्या हुआ उसकी पलपल की जानकारी तमाम अधिकारी ले रहे थे आखिर कार हुक्तिमंत्री को पलपल की जानकारी दी जा रही थी लेकिन मेडिकल बुलेटिन जारी होने के बाद ये तैय हो गया कि मुकारल सारी की मौथ हो चुकी है और इसके बाद प्रदेश में किसी भी तरीके से law and order को लेकर के कोई व्यवस्था धौस्त होती ना दिखे या व्यवस्था चैलेंजिंग ना दिखे इसके लिए अधिकारियों ने पूरी तरह से रिर्देश दिये और पुलिस हाई एलर्ट पर उत्रप्रदेश में कर दी गई है जानकारों की मने तो पुरवचल की सियासत को मुप्तार अंसारी बहुत ज्यादा प्रभावित करता आया है पिछले कई द अशकों में और इस बार भी मुप्तार अंसारी की मौध क्या प्रभाव ला जालने जारही ह। पुर्वांचल की सियासत पर लोग सुभाद चुनाओं के दुबबी बत चुकी है। पर देखने को मिल सकते हैं और ऐसे में क्या होने जा रहा है पुर्वांचल की पॉलिटिक्स में यह देखना काफी दिल्चस्प होगा।